हेलो स्टूडेंट्स, एवीएम क्लासेस में आपका स्वागत है। हम लोग का ये दूसरा वीडियो है एक्सपोनेंट चैप्टर के ऊपर। हम लोग आज Exponents का कुछ क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तो हम लोग का ये पहला क्वेश्चन है three to the power minus one multiplied by nine to the power minus one, जो ब्रैकेट में divided by three to the power minus two. उससे पहले हम लोग ने जो पहले वाला वीडियो में जो रूल्स किए थे उसको अप्लाई करना होता है यहाँ पे। तो जो रूल एप्लीकेबल यहाँ पे है ये क्वेश्चन पे, वो है नेगेटिव पावर रूल। अगर नेगेटिव पावर को पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट करना हो तो क्या करना पड़ता है, उसका उल्टा, दैट मीन्स रेसिप्रोकल। ठीक है, तो three to the power minus one को भी अगर हम लोग पॉजिटिव बनाएंगे तो उसका रेसिप्रोकल क्या होगा, one by three to the power one. Similarly nine to the power minus one का रेसिप्रोकल क्या होगा, one by nine to the power one divided by three to the power minus two को भी क्या लिख सकते हैं, one divided by three square. सब नेगेटिव क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। ठीक है, अब दूसरा स्टेप में न्यूमरेटर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ऊपर में होगा वन, डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई करने से three to the power one multiplied by इसको nine to the power one ही रखेंगे अभी के लिए। ठीक है, नाउ अगर ये हम लोग का पहले वाला रूल था, ये दूसरा रूल, कोई भी डिवीजन साइन को अगर हम लोग मल्टीप्लिकेशन के साइन में कन्वर्ट करते हैं, देन डिवीजन साइन के बाद जो भी नंबर है हम लोग को उसका क्या लेना चाहिए, रेसिप्रोकल, दैट मीन्स उसका, उसको उल्टा कर देना चाहिए। तो हम लोग ये यहाँ पे जो डिवीजन साइन है इसको क्या करने वाले हैं, मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट करने वाले हैं, तो उसका क्या होगा, उल्टा, that means three square, one by three square क्या हो गया, थ्री स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप में one by three to the power one और नाइन टू द पावर वन को क्या लिख सकते हैं, three square, because three square is nine, है ना, मल्टीप्लाइड बाय थ्री स्क्वायर। हम लोग का तीसरा रूल क्या है जो यहाँ पे अभी अप्लाई करना है, वो है सेम बेस रूल। ठीक है, जो अगर बेस सेम हो और पावर डिफरेंट हो और बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन हो, then we have to add the power. हम लोग क्या करेंगे, पावर को जोड़ देंगे, a to the power m plus n हो जाएगा। सो वही रूल अप्लाई करने से क्या होगा, वन डिवाइडेड बाय बेस तो थ्री है, three to the power one plus two, ठीक है, पावर को ऐड कर दिया, मल्टीप्लाइड बाय वो थ्री स्क्वायर जो है वही लिखेंगे, थ्री स्क्वायर। अब यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं क्या है, वन डिवाइडेड बाय थ्री, पावर में वन और टू को ऐड करना है तो it will be three multiplied by three square.
अब हम लोग क्या करेंगे, numerator numerator and denominator denominator को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। So it will be three square divided by three cube और वन को मल्टीप्लाई करने से थ्री क्यूब। अब चौथा रूल जो यहाँ पे अप्लाई होने वाला है वो है सेम बेस बट डिवीजन में रूल, ठीक है। अगर बीच में डिवीजन साइन हो तो, if division sign is in between, अगर बीच में डिवीजन का साइन हो और बेस सेम हो then we have to subtract the power. Power को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो वही अप्लाई करने से क्या होगा, three to the power two minus three, तो उसको लिख सकते हैं three to the power minus one. इस नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने से क्या होगा, one divided by three. So ये है हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर। ये दूसरा क्वेश्चन है, one to the power eight into three to the power zero into five to the power three into two to the power two. एक का कोई भी पावर हो, दस हो, बीस हो, तीस हो, क्या होगा, एक ही होगा। So one to the power eight will be one. और रूल में देखते हैं अगर कोई भी एक नंबर हो ए टू द पावर जीरो हो तो उसका वैल्यू का क्या होगा, वन ही होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी एक नंबर मान लीजिए फाइव, ठीक है, फाइव का पावर ज़ीरो वो भी कितना होगा, वन। मान लीजिए नेगेटिव हो, माइनस टू का पावर ज़ीरो वो भी क्या होगा, वन। मान लीजिए कोई बड़ा नंबर हो जैसे hundred to the power zero वो भी वन। सो क्या बोल सकते हैं, any number to the power zero जब भी क्या होगा, वन ही होगा। तो three to the power zero भी क्या होगा, वन ही होगा। मल्टीप्लाइड बाय फाइव का क्यूब कितना होगा, एक सौ पच्चीस, hundred and twenty five multiplied by two का स्क्वायर फोर। नाउ अब सब मल्टीप्लाई करने से one, one hundred twenty five, four multiply करने से कितना होगा, फाइव हंड्रेड। सो ये है हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर। ये हम लोग का तीसरा क्वेश्चन है जिसमें दिया हुआ है three by two whole to the power four multiplied by eight by twenty seven whole square. तो पहले वाला जो है वैसे ही कॉपी करेंगे, three by two whole to the power four multiplied by, अब देखते हैं एट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, two cube, eight equals to two cube. Similarly three cube बराबर ट्वेंटी सेवन, ठीक है। So in place of eight हम लोग क्या लिखेंगे, टू क्यूब, और ट्वेंटी सेवन के बदले में three cube whole square. Next step में फिर से वही कॉपी करेंगे, three by two whole to the power four multiplied by, अब यहाँ पे जो रूल एप्लीकेबल है वो रूल है अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिफरेंट बेस हो लेकिन सेम पावर हो तो क्या कर सकते हैं, ब्रैकेट के बाहर पे एक पावर लिख सकते हैं। सो वही रूल अप्लाई करने से क्या होगा, टू बाई थ्री, ऊपर में भी थ्री नीचे में भी थ्री, तो वो थ्री को क्या लिखेंगे, बाहर पे थ्री, ठीक है। और एक ब्रैकेट आएगा बिकॉज वहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, ठीक है, वो स्क्वायर को भी लिख लेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में फिर से वही कॉपी करेंगे, three by two whole to the power four multiplied by, अब जो रूल एप्लीकेबल है यहाँ पे वो है अगर कोई भी बेस का दो या दो से ज़्यादा पावर हो, ठीक है, एन भी है एम भी पावर है, तो क्या कर सकते हैं, वो पावर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और मल्टीप्लाई करने से क्या होगा, two by three, three into two six, ठीक है, वही रूल अप्लाई कर रहे हैं, थ्री और two multiply, then we will get six. अब यहाँ पे जो पहले वाला रूल किए थे उसका उल्टा भी तो लिख सकते हैं, है ना। जो a by a by b whole to the power n है, सिर्फ एक पावर है, वो दोनों को दे सकते हैं, three to the power four divided by two to the power four लिख सकते हैं, ठीक है। पावर जो फोर था वो दोनों को दे दिया। सिमिलरली सिक्स भी हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों को दे सकते हैं, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को, ठीक है। Two to the power six divided by three to the power six हो गया वो भी। अब देखते हैं न्यूमरेटर में भी थ्री है, डिनोमिनेटर में भी थ्री है, उसका कुछ पावर भी है, तो उसके लिए रूल क्या है, a to the power m divided by b to sorry a to the power n, ठीक है। अगर बेसिस सेम है, पावर डिफरेंट है एंड डिवीजन का साइन हो, देन हम लोग क्या कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट, ठीक है। टू ऊपर में two to the power six divided by two to the power four है, माइनस फोर लिख सकते हैं। Three to the power six है, ऊपर में three to the power four है, तो three to the power six minus four लिख सकते हैं। ना इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस करने से क्या होगा, two square divided by three का भी स्क्वायर, ठीक है, क्या होगा, थ्री का स्क्वायर। सो टू का स्क्वायर का मतलब है फोर और थ्री का स्क्वायर का मतलब है नाइन, जो हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर है। अभी हम लोग रूल ऑफ एक्सपोनेंट देखेंगे। अगर इक्वल्स टू का दोनों साइड में बेस सेम हो, ठीक है, अगर दोनों साइड में बेस सेम हो तो पावर क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। If x to the power n बराबर x to the power a है, देन एन बराबर क्या होगा, ए होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर two to the power x बराबर two to the power three है, ठीक है, यहाँ पे जो बेस है वो इक्वल है, दोनों साइड में टू है, तो पावर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। सो हम लोग का x का वैल्यू कितना होगा, थ्री।
अभी का जो क्वेश्चन है इसमें हम लोग पहले वाला रूल अप्लाई करेंगे। One one two five equals to three to the power m multiplied by five to the power n दिया है, फाइंड एम एंड एन। ठीक है, हम लोग को m and n find out करना है जो पावर पे है। तो सॉल्यूशन में गिवन में क्या दिया है, one one two five equals to three to the power m multiplied by five to the power n. हम लोग ने पहले जो रूल किया था वो रूल यहाँ पे एप्लीकेबल है। ठीक है, इस क्वेश्चन के लिए वो वाला रूल एप्लीकेबल है। अगर दोनों साइड में बेसेस सेम हो देन पावर क्या हो जाएगा, इक्वल। बेसेस सेम है और पावर क्या हो जाएगा, equal. If a to the power m equals to a to the power n, m and n क्या हो जाएगा, equal, then m equals to n हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे वन वन टू फाइव है, यहाँ पे क्या देख सकते हैं, थ्री एंड फाइव है। ठीक है, मतलब वन वन टू फाइव को थ्री एंड फाइव में ब्रेक करना है, मतलब उसका फैक्टर्स में ब्रेक डाउन करना है। तो हम लोग उसका एलसीएम लेंगे, वन वन टू फाइव का लेने से फाइव टू ज़ा टेन, अगेन फाइव कैरी वन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू टू फाइव हुआ। अगर फिर से फाइव से करेंगे डिवाइड तो क्या मिलेगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब फिर से फाइव से फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो हम लोग का वन वन टू फाइव, ठीक है, वन वन टू फाइव बराबर कितना आया, five into five into five into three into three. ठीक है, ये फैक्टर्स है वन वन टू फाइव का, उसका फैक्टर्स में ब्रेक डाउन कर दिया हम लोग ने। So one one two five equals to three to the power m multiplied by five to the power n, ये गिवन है क्वेश्चन में। हम इसको क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे तीन ठो फाइव है तो फाइव क्यूब लिख सकते हैं, मल्टीप्लाइड बाय थ्री, दो ठो है, थ्री स्क्वायर हो जाएगा, ये बराबर one one two five. So उस साइड में, राइट हैंड साइड में three to the power m multiplied by five to the power n. So वो रूल अप्लाई करने से, यहाँ पे कंपेयर करने से क्या मिल रहा है, फाइव का पावर क्यूब है। ठीक है, so comparing बोथ साइड्स और left hand side and right hand side, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को कंपेयर करने से वी गेट क्या मिलेगा, बेसेस देखते हैं फाइव फाइव है तो एम का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ पे थ्री थ्री है बेसेस, है ना, तो एम का वैल्यू टू, और सिमिलरली फाइव बेस के लिए क्या होगा, एन का वैल्यू थ्री, ठीक है, हम लोग का जो ये आंसर है।